सबस्क्राइब कीजिए हमारी चैनल सुनिपट 24 को सबसे पहले लेतेस्ट खबरे देखने के लिए बेल आइकन को दबाईए सोनिपसिंगु बाुडर पर चल रहा किसान आंदोलन बार-बार विवादों में आ रहा है कल भी सोनीपत सिंगु बॉटर पर चल दा ही किसान आंदोलन में एक मुर्गा सप्टाई करने वाले मनोज पास्वान नाम के शक्स के साथ निहंग सिख डवीन निवासी करनाल निमार पीट की जिसके बाद निहंग सिख जथे बंजियों नवीट को सोनीपत पुलिस को सोंग और आज पुलिस ने नवीन को कोट में पेश किया और एसी जीएम अरविन कुमार की कोट ने उसे एक दिन की पुलिस को स्टरडी में भेज दिया वहीं जब निहंग सिख नवीन को कोट में पेश कर मेडिकल के लिए सोनीपत के नागरिक अस्पताल लेकर चाया जा रहा था तुकोड से बाहर निकल कर नवीन ने बीडिया के कैमरे के सामने पूरे घटना करम को बताया कि मैंने उस शक्त को कहा कि वो यहां बीडी ना पिये और उसने मेरे गले पर हाथ लगाया और कहा कि तू कौन है अगर कोई किसी के गले पर हाथ लगाएगा तो आदमी गुस्से सेवा दे रहा हूं जाम हटवाने के लिए मैं वाह कड़ा था जब ये बारदात हुई सोनीप ट्वंटिफोर के लिए शाम वशिष्ट के साब रमिश्ट कुमार की रिपोर्ट पेश करने के बाद जो है उसके बयान लिये थे बस बयान लेने के बाद जो सब्सक्राइब कर दिये थे उसको एक दिन में तस्तवी में रखने के लिए हैं और माराज का परकास भी होता हुए थे बीड़ी पी रहा हमेंने उसको यह बोला कि भाई तू इदर बीड़े नाती तू आगे जागे ती ले उसने मेरे इत्यात लगाया तू को ने मेरे गरोगण वाड़ा मगला में बतातन जीव किरवान पर याद उठा देगा तो बंदा उससे में कुछ भी कर सकता है वो आरो दो जार इकिस को बना था वेसा क्यार दिन मैंने अमरत शका था कहा पर यहां पर दिली जो यह गुर्द्वारा बना रख्या कितने दिन से आप सेवा में होगे मैं जिसंबर महीने से शेवा में हूँ लिकल टिस्ट में समय की गटना है जिस्ट मैं आप में लगा दस बजे क मेरे साथ था उसके अरिस्तबार आये हुए थे सावनफूर जबी इननसे